Hello Aslam-Alikum, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। तो जी ये नाश्ता हमने बना लिया था, अब हम खा रहे हैं क्योंकि मैं आपसे अक्सर ब्रेड और चाय शेयर करती हूँ। तो आज हमने पराठे और चाय बनाई थी, तो मैंने कहा आपसे वो शेयर कर लूँ। और अब हम सब मिल के आज नाश्ता खा रहे थे और सब काम से फ़ारिग हो चुकी थी, तो मैंने कहा कपड़े भी सूख गए थे तो वो प्रेस प्रेस कर लूँ। कोई एक मेरे हस्बैंड का मैंने उनका प्रेस करना था, वो प्रेस कर लेती हूँ और कुछ तय करने वाली वो तय कर लेती हूँ और हैंग करने वाले हैंग कर देती हूँ। तो यहाँ पे सारे काम कर लिए थे। तो प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं। प्लीज़ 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 मेरा न्यू चैनल है, आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। और आपको पहले वाली वीडियो में मैं दिखा चुकी हूँ कि मैंने हेयर रिबॉन्डिंग करवाई है, वो इसलिए क्योंकि मेरे बाल काफ़ी रफ़ हो गए थे, तो मैंने कहा करवा लूँ क्योंकि बाल शादी पे भी अक्सर स्ट्रेट करने पड़ते हैं। तो ये मैं तीन दिन हो गए थे, मैं वॉश करवा के पार्लर से आ गई हूँ, क्योंकि हम जब रीबॉन्डिंग करवाते हैं तो पहला वॉश वो पार्लर वाले ही देते हैं। और मैंने कहा था शादी है तो फिर करवा लूँ, क्योंकि इसके बाद फिर मैंने कलर भी करवाने हैं और कलर कलर के लिए हमें तकरीबन बीस तीस बाईस दिन पहले इनको स्ट्रेट करवाना पड़ा, फिर बाद में मैं इसको कलर करवाऊँगी। और यहाँ पे मेरा दिल कर रहा था, मेरा और नूर फातिमा का दिल कर रहा था कि हम चिप्स बना के खाएं, तो मेरे हस्बैंड भी आ गए थे। तो फिर हम मसाला वगैरह मेरे हस्बैंड ने ही लगाया, तो फ्राई हम मिल के करें। तो मेरा मिर्ची खाने को भी दिल कर रहा था। पहले तो मैं वैसे कभी नहीं खाती थी, लेकिन रमज़ान में मैंने स्टार्ट की या मिर्ची। मुझे ये था कि इसमें मिर्ची होती है, लेकिन जब मैंने खाई तो मुझे अच्छी लगी। तो ये काफ़ी देर बाद तकरीबन हमने चिप्स बनाई है, काफ़ी देर बाद, यानी रमज़ान के बाद अभी। तो मैंने कहा कि चले अभी आज भी एक बना लेती हूँ। और प्लीज़ मेरे रेगुलर वीडियो नहीं आ रहे, मुझे ख़ुद समझ नहीं आ रही कि मैं कैसे मैनेज करूँ, क्योंकि कुछ सेटिंग ही नहीं हो पा रही। बड़ी कोशिश करती हूँ और कि डेली ही डेली वीडियो अपलोड करूँ, लेकिन अभी नहीं हो पा रहा। और यहाँ पे खाना हम खा चुके थे, वो वीडियो क्लिप आपसे नहीं मैं शेयर कर पाई क्योंकि मैंने शूट ही नहीं की। और ये तकरीबन रात के डेढ़ हाँ बारह डेढ़ डेढ़ बज गया था। तो हमारा सूप पीने को दिल किया तो परी भी जाग रही थी तो फिर हमने सोचा, फिर मैं स्टोर पे, मैं और मेरे हस्बैंड गए तो हम सामान लेके आए और काफ़ी चीज़ें इसमें ऐड ही नहीं कर पाए। तो शिमला मिर्च भूल गए, लेकिन टाइम भी काफ़ी हो गया था तो इसलिए दोबारा नहीं जा पाए। तो मैंने कहा चले जैसी भी है आपसे शेयर किया किया जाए कि हम घर में corn soup कैसे बनाते हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़ा ऑयल डाला था और लहसुन अदरक का पेस्ट, फिर वो कैरेट गाजर डाली थी बारीक बारीक चॉप करके, शिमला मिर्च नहीं थी वो नहीं डाली। और यहाँ पे हमने चिकन को बॉईल कर लिया क्योंकि थोड़ा सा ही बनाना है जो अभी हम रात को पी लें। तो इसमें मैंने नमक, काली मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च एक कलर देने के लिए, वैसे हम लाल मिर्च नहीं डालते लेकिन कलर देने के लिए हम थोड़ी सी डाल लेते हैं। और और हमेशा जब भी आप चिली सॉस सोया सॉस डालें तो चूल्हे से एक साइड पे करके डालें क्योंकि इससे फ्लेवर काफ़ी चेंज होता है। तो हमेशा जब चूल्हे के ऊपर हो तो आप इसको यानी जो चिली सॉस सोया सॉस है उसको ना डालें, आप साइड पे करके डाल के थोड़ी देर रख के तो फिर आप उसको चूल्हे के ऊपर इसको पकाएं। तो ये मैंने हमने डाल लिया क्योंकि मैं और मेरे हस्बैंड दोनों मिलके, मैं वीडियो के लिए शूट कर रही थी और मेरे हस्बैंड बना रहे थे। और एक तरफ कॉर्न जो है वो बॉईल हो रहे हैं और चिकन जो बॉईल हो चुका है। तो और चिकन को हमने मैश करके वो भी डाल दी है। तो इसके बाद मैं इसमें कॉर्न डालूँगी क्योंकि चिकन जो है ना जो मसाला डाला हुआ है ताकि उसमें मिक्स हो जाए। और कुछ जो चिकन कॉर्न्स के पीस हैं वो उनको मैश कर लेंगे और बाकी जो है उनको पानी के साथ ही इसमें डाल देंगे। तो सच में ये विंटर में ये सूप कुछ इतना झटपट बन जाता है और इतना टेस्टी, इजीली इतना टेस्टी बन जाता है कि बहुत टेस्टी। तो जो सिरका की बोतल खाली हुई थी वो हमने भर के एक डाल दी ताकि अभी जो पिया जाए, हमने भी जितना पीना है बस उतना ही banaya जाए, फिर हम बाद में और बना लेंगे। और यहाँ पे दस मिनट हो चुके अब हम इसमें कॉर्नफ्लावर डाल रहे हैं ताकि अब पक तो गया था लेकिन आपको पता है ठीक करने के लिए कॉर्नफ्लावर डाल डालते हैं। और कॉर्नफ्लावर डाल के तो हमने इसको पाँच मिनट पकाया। पाँच मिनट पकने के बाद अभी इसमें हम दो एग लिए थे, दो एग को बीट करके तो अब वो डाल रहे हैं।
आपकी मर्ज़ी, आप एक डालो, कम खाते हो आप एक डाल लो, आपकी मर्ज़ी है दो डालनी है दो डालनी है, तीन डालनी है तो तीन डालें, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो यहाँ पे अब देखें ये पक गया है और इसमें थोड़ा सा धनिया भी कलर्स के लिए हमने डाला था, वो मैं दिखा नहीं पाई। और ये देखें ये सूप की फ़ाइनल लुक, क्योंकि मैंने जो सारा दिन काम किए मैं बस वही दिखा पाई हूँ। इसके अलावा मैंने वाकई ही मैंने कोई काम नहीं किया और ना ही हम मेरा इतना घर में कोई कभी इतना काम होता है, तो इसलिए मैंने जो जो किया आपको दिखा दिया। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपना भी ढेर सारा ख्याल रखें और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। तो ओके, अल्लाह हाफिज़।